Next question, uh, it says a body can be negatively charged by giving excess of electron to it, removing some electrons from it, giving some protons to it, removing some neutrons from it. Now अगर हमने किसी बॉडी को नेगेटिवली चार्ज करना है, किसी न्यूट्रल बॉडी को, तो हम उसको इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड करेंगे। अगर हमने उसे इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड किए सो नेट चार्ज उस बॉडी के ऊपर आपका नेगेटिव हो जाएगा। एक चीज़ और जो यहाँ ध्यान रखने की ज़रूरत है, अक्सर जो लोग स-, बिल्कुल स्टार्टिंग में जब इसे पढ़ते हैं, अ, उनसे जब शुरू में बात करो तो कोई भी अगर न्यूट्रल बॉडी है उसका मतलब ज़ीरो चार्ज नहीं है, उसका मतलब ये नेट चार्ज ज़ीरो है, यानी कि जितने पॉजिटिव चार्ज उतने ही नेगेटिव चार्ज। आप न-, ज़ीरो चार्ज की बॉडी नहीं बना सकते, बिकॉज आपका जो भी एटम है उसमें एक आपका न्यूक्लियस है, इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, तो कुछ ना कुछ चार्ज तो है, पर उन चार्जेस की वैल्यू बराबर है, इसलिए वो न्यूट्रल बॉडी है। सो अगर हम किसी को नेगेटिवली चार्ज करना चाहते हैं बॉडी को, सो हम करेंगे by giving excess electron to it, and hence option number A would be the right answer.